हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एपी और HP SET के बारे में। किस तरह से एपी और HP SET की जो डेट्स हैं एग्ज़ाम की वो नज़दीक आ चुकी हैं। अगले से अगले संडे में जो एग्ज़ाम हो वो कंडक्ट होने वाला है। किस तरह से आप अपनी लास्ट टाइम प्रिपरेशन को रेक्टिफाई कर सकते हैं, इंप्रूव कर सकते हैं और अपनी जो प्रिपरेशन है उसमें आप शार्पनेस ला, शार्पनेस ला सकते हैं। चलिए बात करते हैं एचपी और AP SET की। देखिए, सबसे पहले कुछ ऐसी मिस्टेक्स होती हैं जो आपको अवॉइड करनी चाहिए। कुछ ऐसी यूजुअल चीज़ें हैं जो मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूँ। हालांकि आपने उनको बार बार सुना होगा, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि प्रिपरेशन के टेंशन में हम लोग उनको भूल जाते हैं। काफ़ी बेसिक चीज़ें हैं, रिवीजन हो गया है ना, फॉर्मूला शीट्स हो गई, और जो आपका अच्छे टॉपिक्स हैं, जो आपको लगता है कि आप अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं, उन टॉपिक्स को प्रिपेयर करिए। और साथ ही साथ आप लास्ट ईयर की कट ऑफ्स को देखकर प्रिपेयर करिए। जैसे कि जनरल कैटेगरी के मैं अगर HP SET की बात करूं तो उनको 55 से 60% के लिए उनको प्रिपेयर करना चाहिए। और अगर मैं बात करूं AP SET की तो उनको 60% प्लस के लिए प्रिपेयर करना चाहिए। बात हम कर रहे हैं Physics के बारे में, लेकिन ध्यान रखिए उस हिसाब से आपको प्रिपरेशन करनी है। आपको अपने अच्छे टॉपिक्स को ढंग से प्रिपेयर करना है, उनको रिवाइज अच्छे से करना है, उनके फॉर्मूला शीट बनानी है और उनकी एप्लीकेशंस को अच्छे से समझना है। हालांकि बात करते हैं हम एग्जाम में होने वाले मिस्टेक्स की। ऐसी बहुत बार होता है कि आपने बहुत अच्छी प्रैक्टिस करी हो, लेकिन प्रैक्टिस करने के बाद में भी आपके पास में आ, बहुत सारी गलतियां हैं जो आप आ, बाद में रिग्रेट करते हो एग्जाम में जाने के बाद में कि आपने करी है, और जैसे ही आप पेपर से बाहर निकलते हो आपको याद आ जाता है कि आपने वो गलतियां करी है। तो ऐसी गलतियों को कम करने के लिए हम क्या करते हैं कि हमको पहले से ही ऐसी प्रिपरेशन करके चलनी पड़ती है। हम क्या कर सकते हैं ऐसी गलतियों को कम करने के लिए? जो सबसे अच्छी और जो सबसे ज़्यादा बार होने वाली जो मिस्टेक्स हैं वो है न्यूमेरिकल मिस्टेक्स। बात करते हैं न्यूमेरिकल मिस्टेक्स के बारे में। आपको अपनी न्यूमेरिकल मिस्टेक्स को रेक्टिफाई करना है, रेक्टिफाई योर न्यूमेरिकल मिस्टेक्स। और जब भी कैलकुलेशंस आएँ तो कैलकुलेशंस को आपको अप्रोक्सीमेटली करना है, क्योंकि वो कैलकुलेशंस लेंदी हो सकती है, टाइम टेकन हो सकती है, इतना टाइम ले सकती है कि आपको और अधिक दूसरे जो क्वेश्चन है उसमें टाइम ना मिले। देखिए, आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो इस तरह से है कि उसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, और क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको कोशिश यही करनी है कि आप हर तरह के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके आएँ और जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है उनका खास तौर पे ध्यान रखें कि उसमें कोई भी मिस्टेक आप ना करें। साथ ही साथ आपको हर वेराइटी के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, अपने अच्छे टॉपिक्स, अपने अच्छे सब्जेक्ट पे फोकस करना है, उनको और स्ट्रॉन्ग करना है। जो वीक टॉपिक है उनको हल्का कवर कीजिए, जो अच्छे टॉपिक है उनको और अच्छा कवर कीजिए। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि लास्ट टाइम पे जब आप प्रिपरेशन में वीक टॉपिक्स पे ज़्यादा टाइम देते हैं तो जो आपके अच्छे टॉपिक्स हैं वो भी फेड हो जाते हैं, वो भी हल्के हो जाते हैं। इसलिए आप अपने अच्छे टॉपिक्स पे बने रहिए, उन टॉपिक्स को अच्छा प्रिपेयर कीजिए और कट ऑफ के हिसाब से प्रिपेयर कीजिए। ठीक है, लास्ट टाइम की जो भी कट ऑफ रही है उस हिसाब से आप प्रिपेयर कीजिए।
बात आती है क्वेश्चन अटेम्प्ट की, तो मैं बता देना चाहता हूँ कि IFAS आपके लिए टेस्ट सीरीज़ लेकर आया है। ये टेस्ट सीरीज़ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। इस टेस्ट सीरीज़ से आप ना सिर्फ life science, physical science, chemical science और मैथमेटिकल साइंस के लिए भी आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। क्वेश्चंस को अपनी जो प्रिपरेशन है उसको आप इम्प्रूव कर सकते हैं। इसमें वैरायटीज़ के क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर्स को देखते हुए जो पैटर्न है उसके हिसाब से क्वेश्चंस हैं। आप अगर फिलहाल आप इसको बाय करते हैं बच्चों तो आपको अभी फ्लैट थर्टी परसेंट ऑफ मिलता है और उस पर आप जो ये टेस्ट सीरीज़ है तो जस्ट एट नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप अवेल कर सकते हैं, इसको बाय कर सकते हैं। इसको बाय करने के लिए आपको IFAS की वेबसाइट पर जाना है और वहाँ पर जाने के बाद में आप टेस्ट सीरीज़ का जो सेक्शन है वहाँ पर जाके आप क्लिक करिए और इस टेस्ट सीरीज़ को आप बाय कर सकते हैं। बात करते हैं कुछ और पॉइंट्स के बारे में जिसमें आप ये बोल सकते हो कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना चाहिए। इससे आपको ट्रेंड का अंदाज़ा होता है कि किस तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं और किस तरह के क्वेश्चंस को आपको ज़्यादा अटेम्प्ट नहीं करना है। कई कई बार हम प्रैक्टिस में भूल जाते हैं कि ट्रेंड क्या है क्वेश्चंस का। अगर आपको ट्रेंड पता है बच्चों तो आपका ये मान के चलिए थर्टी टू फोर्टी परसेंट काम हो चुका है। ट्रेंड इंपॉर्टेंट है, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं वो इंपॉर्टेंट है और आपको क्या करना है, उन क्वेश्चन के जो कंसेप्ट्स हैं, connect to the concept of those questions, उन क्वेश्चंस के कंसेप्ट से आपको कनेक्ट होना है ताकि अगली बार ऐसे क्वेश्चंस आए, सेम तो क्वेश्चंस नहीं देगा वो, लेकिन जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आए आप उन क्वेश्चंस के कंसेप्ट को ग्रैब कर पाएँ, उनको पकड़ पाएँ और उन क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर पाएँ। अगर इतना काम आप कर लेते हैं तो आप निश्चिंत हो जाइए, आपका एचपी और AP-SET क्लियर हो सकता है। Thank you very much, happy learning.